हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का study today with Biplab YouTube channel में स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि पार्ट टू है। अगर आप अभी तक प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन के पार्ट वन को नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, नीचे इसका लिंक दिया गया है, जो कि टेंथ बोर्ड एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि चैप्टर टेन है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए प्रथम क्वेश्चन से शुरू करते हैं। प्रथम क्वेश्चन में लिखा हुआ है, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक, पावर ऑफ लेंस पूछा है, उसका एसआई मात्रक क्या है? मीटर ऑप्शन ए में दिया हुआ है, ऑप्शन बी में metre per second, option C में न्यूटन और डी में दिया हुआ है डायोप्टर। इसका सही आंसर हो जाएगा डायोप्टर, याद रखना है डायोप्टर होता है। मीटर होता है लंबाई का, मीटर पर सेकंड होता है चाल या वेग का, याद रखना है। न्यूटन होता है बल का, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। और P बराबर होता है वन अपन एफ, याद रखना है। नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट में लिखा हुआ है लेंस में मुख्य फोकस की संख्या होती है। लेंस में मुख्य फोकस की संख्या कितनी होती है? दो, याद रखना है। नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट में लिखा हुआ है 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले लेंस की क्षमता, लेंस की क्षमता पूछी है। तो देखिए P बराबर क्या होता है, वन अपन एफ होता है, याद रखना है। तो F बराबर दिया हुआ है 20 सेंटीमीटर, तो 20 सेंटीमीटर में दिया हुआ है, इसीलिए आपको 20 सेंटीमीटर को मीटर में बदलना है। तो डिवाइडेड कर दिए, डिवाइड कर दिए 100 से, तो ये हो जाएगा वन अपन वन बटे पाँच, तो पाँच ऊपर चला जाएगा, फाइव और धनात्मक होगा, याद रखना है। तो फाइव डायोप्टर सेंटीमीटर में है, इसलिए हमने मीटर में बदल दिए, तो फाइव डायोप्टर हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में लेंस सूत्र क्या है? लेंस का जो सूत्र होता है, लेंस का जो फॉर्मूला होता है वो आपको याद रखना है। One upon F equal to, one upon F equal to, F बराबर क्या होता है? फोकस, फोकस दूरी होता है। One upon V minus one upon U, V equal to होता है लेंस से प्रतिबिंब की दूरी, v equal to क्या होता है? लेंस से प्रतिबिंब की दूरी जो इमेज होती है, वो लेंस से इमेज की दूरी, और यू होती है जो वस्तु होता है, वस्तु लेंस से वस्तु की दूरी याद रखना है, और एफ होता है फोकस दूरी, फोकल लेंथ। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option A one upon V minus one upon U is equal to one upon F. तो नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार का लेंस वास्तविक उल्टा तथा वस्तु के आकार से बड़ा प्रतिबिंब होता है? किस प्रकार का लेंस वास्तविक उल्टा तथा वस्तु के आकार से बड़ा होता है? वो हो जाएगा उत्तल लेंस, याद रखना है उत्तल लेंस इसका सही आंसर हो जाएगा। लेंस पूछा है, मिरर नहीं, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कहलाता है? कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कह, कहलाता है? अवतल लेंस होगा या उत्तल लेंस होगा? अवतल एवं उत्तल लेंस दोनों दोनों तो नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं, ये भी गलत हो जाएगा। तो कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कहलाता है? अवतल लेंस को अपसारी कहा जाता है, अवतल लेंस को अपसारी कहा जाता है, याद रखना है अपसारी। और उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहा जाता है, इसको भी याद रखिएगा। अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहा जाता है और उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार का लेंस आभासी सीधा तथा वस्तु के आकार से छोटा होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा अवतल लेंस, अवतल लेंस याद रखना है, कनकेव लेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्नेल के नियमानुसार होता है। स्नेल का नियम क्या होता है? याद जो अपवर्तनांक होता है वो होता है sine I upon sine R, याद रखना है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। क्या होता है? Sine I upon sine R, sine I बटे में साइन आर होता है, याद रखना है। ये मान लीजिए प्रथम माध्यम और ये द्वितीय माध्यम, तो यहाँ आपतित किरण होता है, मतलब आपतित किरण होता है, ये आई होता है और ये ये सघन माध्यम होता है आर, याद रखना है इसको। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त प्रयुक्त नहीं किया जा सकता?
निम्न में कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? कांच, मिट्टी, जल, प्लास्टिक। देखियो कांच का प्रयुक्त किया जाता है, मिट्टी का प्रयुक्त नहीं किया जाता है, जल का यूज किया जाता है, प्लास्टिक का भी यूज किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मिट्टी का प्रयुक्त नहीं किया जा सकता, इसका यूज नहीं किया जा सकता, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वायु में प्रकाश की चाल निर्वात की अपेक्षा होती है, कम होती है, याद रखना है। वायु में प्रकाश की चाल निर्वात की अपेक्षा होती है कम, तीन गुना दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड, इसको आपको याद रखना है। वैक्यूम में जो निर्वात में प्रकाश की जो चाल होती है ये है velocity of light in vacuum three into ten की power eight metre per second. Next question देखिए, किसी शब्दकोश के छोटे अक्षरों को पढ़ने के लिए आप किस प्रकार की लेंस का उपयोग करते हैं? किस प्रकार के लेंस का उपयोग करते हैं? उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं। हम कन्वेक्स, कन्वेक्स लेंस का यूज करते हैं, याद रखना है। नेक्स्ट, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर प्रकाश की किरण मुड़ जाती है, किरण के मुड़ने को कहा जाता है व्यतिकरण, ये गलत हो जाएगा। वर्ण विक्षेपण, ये भी गलत हो जाएगा। अपवर्तन कहलाता है, याद रखना है। परावर्तन भी नहीं होगा, अपवर्तन, इसका सही आंसर हो जाएगा अपवर्तन। तारे टिमटिमाते हैं अपवर्तन के कारण, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है, किसी शब्दकोश में दिए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पसंद करेंगे? 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक उत्तल लेंस गलत हो जाएगा। 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक अवतल लेंस, ये भी गलत हो जाएगा। 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक उत्तल लेंस, ये सही हो जाएगा। 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक अवतल लेंस, ये भी गलत हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।